हेलो फ्रैंग्स स्वागता हम सभी का मेरे यूटीव चानल पर दो आज जो हम बात करने वाले हैं कालपोल 500 टैबलेट के बारे में तो कालपोल जो टैबलेट आती है हर एक घर में कि टैबलेट क्यों होनी चाहिए और इस टैबलेट को हमें क्यों रखना घर में जरूरी होता है तो कालपोल जाती है यह GSK के आती है और सॉल्ट की बात करें तो इसके अंदर पैरसेटमॉल 500 mg इस्तमाल किया गया है और दो सॉप्राइस की बात करें तो 14 रुपे में यह 15 टैबलेट का पूरा एक इस्तिरी पाता है दोस्तो बात करते हैं इस कालपोल जिसके अंदर पैरसेटमॉल सॉल्ट होता है इसको हर एक घर में क्यों होना चाहिए दोस्तो इसका जो कॉमनली जो यूज है आपके यदि किसी को घर में बुखार आ जाता है तो बुखार को दूर करने के लिए दोस्तो यह बहुत अच्छा काम करती है क्योंकि दोस्तों ये एक antipiratic tablet होती है जो कि बुखार को दूर करने का काम करती है इसका साथ दोस्तों इसका एक बहुत अच्छा benefit होता है बुखार के साथ यदि किसी के body pan रेता है या दर्द रेता है तो ये analgesic के रूप में भी काम करती है जो कि non-steroidal anti-inflammatory drug की स्रेडी के अंतरगद भी ये drug आती है दोस्तों यदि आपके घर में किसी को भी बुखार आता है या दर्द होता है तो उस condition में इस paracetamol tablet का इस्तमाल किया जाता है बहुत common tablet है दोस्तों और हर एक घर में ये tablet होनी चाहिए ऐसा नहीं है दोस्तों ये कालपोल मैंने आपको जैसे इसका ब्राइड नेम बताया है तो आपके घर में कालपोल ही होनी चाहिए आप किसी अधर ब्राइड की भी रह सकते हैं उसके अंदर paracetamol 500 mg होना चाहिए दोस्तों बात करते हैं अब इसकी dose के बारे में तो side effect की बात करें तो इसके इस्तमाल करने से मतली हो सकती है उल्टिया हो सकती है लीवर प्रावलम हो सकती है ये जो होते है side effect इसकी overdose के इस्तमाल करने से होते है आई हो दोस्तों मेरे दोरा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को subscribe, like और bell आइक अंदमार न भूले जिससे कि मेरी आने वागली अगली वीडियो का notification आपको मिलता रहे दोस्तों आप इस कालपोल 500 को किसी भी कैमिसे, मेडिकल सोप से खरी सकते हैं आपको असानी से मिल जाएगी धन्यवाद दोस्तों